हेलो दोस्तों, welcome to techno infinity. दोस्तों आज मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि मैंने goku को samurai कैसे बनाया था। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने goku की इमेज थी, उस पर मैंने ड्राइंग करना स्टार्ट करी थी। आप लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, स्केच मैंने बनाया था ये procreate में। तो वहाँ पे पूरा स्केच बनाया था और उसमें samurai की थोड़ी बहुत रेफरेंस इमेज ली थी, दू, दूसरे मतलब आर्टिस्ट के आर्ट को रेफरेंस ले करके बनाया था मैंने यहाँ पे। फिर उसमें स्वाड देखी थी किस तरीके से होती स्वॉर्ड्स, जैसे कि इसमें दो मैंने लगाई है, बाकी सब लोग अलग अलग डिफरेंट तरीके से लगाते हैं। तो मैंने इसमें कुछ कुछ जैसे इसके हैंड पे देखें, मैंने कुछ बैंडेजेस टाइप लगाए हुए हैं, इसके बाइसेप्स में वैसे ही लगाया हुआ है। तो वो सब तरीके से मैंने पूरा स्केच को ड्रॉ करा था। तो आप पहले तो samurai की कोई मतलब आर्ट, किसी भी आर्टिस्ट की जो भी आपको पसंद है वो आर्ट का रेफरेंस ले लीजिएगा। उसको ले लेने के बाद आप अपने स्केच को ऐप के अंदर इंपोर्ट कर लीजिएगा। जैसे मैंने यहाँ पे Affinity Designer में इंपोर्ट कर लिया है, आप Infinite डिज़ाइन में भी इसको कर सकते हैं। अब देखिए उसके बाद आपको करना बस यहाँ पे ये रहेगा कि इसकी पूरी आपको करनी रहेगी ट्रेसिंग। तो देखिए आपको ट्रेसिंग में कोई इतना ज़्यादा बड़ा काम है नहीं, ट्रेसिंग आप कर लेंगे आसानी से। ये मैंने जो पार्ट है पूरा स्किप करा है ट्रेसिंग वाला। थोड़ी सी यहाँ पे जैसे कि मैं जो रोप्स हैं उस पर मैं यहाँ पे डिटेल ऐड कर रहा हूँ, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। बाकी मैंने पूरा ट्रेसिंग का पार्ट स्किप कर दिया था, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि उसमें कुछ खास है नहीं दिखाने को। जैसे स्केच है उसके ऊपर बस एक तरीके से ट्रेस करना, उसकी पूरी जो लाइन्स है उनको बनाना है, तो वो सब काम आप आसानी से कर लेंगे। मेन होता है कलरिंग, वो कैसे मैंने इसके अंदर करी वो मैं आपको भी आगे बताऊँगा। तो यहाँ पर आप पहले देख लिए, और देखिए इसमें कुछ चीज़ों का बहुत ज़्यादा आपको ध्यान रखना होता है। जैसे कि ये रोप है, ये इसमें ये टेक्सचर होता है, मतलब इसमें टेक्सचर होते हैं। और बाकी जैसे कि जो रोप के नीचे वाला जो पार्ट है, मुझे नहीं पता नहीं क्या बोलते हो उसको, जो अभी दो रेक्टेंगल्स टाइप लगे हुए हैं, ट्रेपेजियम टाइप, ये जो है तीन, इसमें भी टेक्सचर होते हैं। तो इसको डिफरेंट तरीके से हमें यहाँ पर कलर करना होगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। आपको बस वीडियो को एंड तक देखना है। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर मेरी जो रेफरेंस इमेज थी उसमें यहाँ पर सर्कल्स भी लगे हुए थे, तो मैंने उसी के हिसाब से बनाया। देखिए मेरी ये पहली आर्ट थी samurai से रिलेटेड, तो उसमें इतना ज़्यादा मुझे पता नहीं था, थोड़ा बहुत जो भी चीज़ें देखी और जितना समझ में आया उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया। लेकिन जैसे जैसे मैं आगे इस चीज़ में बनाऊँगा तो और ज़्यादा अच्छा होता जाऊँगा, क्योंकि अभी तो ये स्टार्टिंग है। और आप लोगों से भी मैं यही कहूँगा कि स्टार्टिंग में आप लोग नॉर्मल सी लिएगा, मतलब रेफरेंस इमेज कोई samurai की, जैसे कि किसी भी आर्टिस्ट का अगर आप कोई इमेज ले रहे हैं तो वो रेफरेंस जो लिएगा वो नॉर्मल लिएगा, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक ना ले लीजिएगा। जैसे कि मैंने बहुत सारे लोगों के देखे थे कि उनके मतलब जैकेट्स पहने हुए थे, ख़तरनाक से ट्राउज़र्स थे और बहुत अलग अलग तरीके से चीज़ें थी। बस ये कहूँगा कि स्टार्टिंग में थोड़ा सा इजी लेने की कोशिश करिएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने बहुत ही ईजी सा लिया है और उसको मैंने बनाया, लेकिन जो फाइनल आउटपुट निकल के आया वो काफ़ी ज़्यादा सही लगा, तो मुझे वो काफ़ी अच्छी चीज़ लगी। इसके बाद मैं आगे जैसे जैसे प्रैक्टिस करूँगा तो इसमें और भी डिफरेंट तरीके से इसको और ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पर लेके जाने की कोशिश करूँगा। अब देखिए यहाँ पर पूरी आउटलाइन हो जाने के बाद मैंने करा क्या है, आपने कुछ दिनों पहले देखा होगा मैंने 420 की एक आर्ट बनाई थी dragon Ball z वाली, तो उसी में से मैंने कलर्स सेलेक्ट करें। तो उसका जो बेस कलर था मैंने वो उठाया है और वहाँ से मैं यहाँ पे जितना भी स्किन दिख रहा है उस पर जा कर के यही वाला कलर को फिल कर दूंगा। तो आपको भी सेम यही करना होगा। आप ये वाली इमेज मेरे Instagram से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं यहाँ पर कोई कलर पैलेट नहीं दे रहा हूँ आपको। ये वाली इमेज जा करके आप Instagram से डाउनलोड कर सकते हैं और पसंद है तो लाइक भी कर दीजिएगा ये वाली इमेज को। तो देखिए ऐसे करके आपको सबसे पहले तो सारी जितने भी पार्ट्स हैं इमेज के अंदर उनको सबको आपको कलर कर लेना है, फिल करना है एक तरीके से। देखिए यहाँ पर अगर आप गौर से देखें तो मैंने स्किन को अलग लेयर में लिया है, फिर बाकी जितनी चीज़ें सबको अलग अलग लेयर्स में लेकर के फिलिंग कर लेनी है। तो देखिए ये जो फिलिंग वाला प्रोसेस है ये भी इतना कुछ दिखाने वाला था नहीं, बोरिंग हो जाता अगर आपको मैं पूरा दिखाता रहता। तो बस एक समझ लीजिए कि फिलिंग करी मैंने यहाँ पे। उसके बाद अब नेक्स्ट काम आता है शेडिंग। ये है पार्ट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और आपको दिखाना है। तो देखिए यहाँ पर रेफरेंस जैसे कि मैंने ये 420 वाली इमेज ली हुई है, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं देख रहा हूँ कैसे उसमें शेडोज़ हैं, तो उसी के हिसाब से मैं यहाँ पर चीज़ों को ड्रॉ कर रहा हूँ। तो देखिए मैं बार बार जूम इन जूम आउट कर रहा हूँ ताकि मैं वो वाली इमेज एक बार देख सकूँ किस तरीके से उसमें शेडोज़ थी, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर चीज़ों को ड्रॉ कर रहा हूँ। तो आपको भी देखिए यहाँ पर रेफरेंस एक ना एक तो लेकर के चलना पड़ेगा, बिना रेफरेंस के आप इस चीज़ को बना नहीं पाएंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और ये भी नहीं है कि जो आपने रेफरेंस लिया बिल्कुल एग्जैक्ट उसी की कॉपी बना दे, तो फिर फ़ायदा ही क्या होगा। कुछ उसमें चेंजेस करिएगा, भले ही थोड़े से बिल्कुल दो तीन चेंजेस आप उसमें करें, लेकिन कोशिश करिएगा रेफरेंस से थोड़ी सी डिफरेंट आपकी जो आर्ट है वो बने। वही मैंने यहाँ पे कोशिश करी, जो नीचे का samurai वाला पार्ट है वो पूरा डिफरेंट मैंने लिया है। कुछ चीज़ें मैंने रेफरेंस से ली थी और कुछ अपने अकॉर्डिंग ड्रॉ करी थी चीज़ों को। तो जो मतलब यही है कि जैसे जैसे आप ड्रॉ करेंगे आप अपने इमेजिनेशन के हिसाब से अपनी क्रिएटिविटी यहाँ पे दिखा सकते हैं किस तरीके से आपको यहाँ पे ड्रॉ करना रहेगा। और देखिए यहाँ पर आपको शेडो का एक तरीके से, जैसे मैंने यहाँ पे तो रेफरेंस ये वाली लगा ली है, आपको यहाँ पे शेडो का ध्यान रखना होगा, मतलब ये ध्यान रखना होगा लाइट सोर्स कहाँ पे है और कौन से ऐसे एरिया हैं जहाँ पर थोड़ा डार्कनेस होगी और कौन सी ऐसा एरिया जहाँ पर लाइट पड़ रही होगी। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप अगर मतलब यहाँ पे कलर्स को फिल करेंगे, इस तरीके के शेप्स बनाएंगे, तो आपके वेक्टर और ज़्यादा अच्छा दिखेगा बन जाने के बाद। क्योंकि अगर मान लिया आप एकदम मतलब कुछ भी उल्टे सीधे तरीके से शेडो बना देंगे, हाईलाइट बना देंगे, तो वो हो सकता है जब पूरा आपका कंप्लीट हो जाए तो वो अच्छा ना लगे। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि आपको कौन से ऐसे एरिया हैं जहाँ पर खुद पहले तो आप इमेजिन करिएगा कि बॉडी का कौन सा ऐसा पार्ट है जो थोड़ा ऊपर रहता है, कौन सा ऐसा पार्ट है थोड़ा डेंस अंदर चला जाता है। जैसे कि आप अगर पैक्स की बात करें तो पैक्स का जो मिडिल वाला पार्ट है वो ऊपर रहता है और पैक के नीचे जो दूसरा पैक आया है वहाँ पर देखिए मैंने शेडो बनाई है, इसका मतलब वो थोड़ा सा नीचे। तो ये सारी चीज़ें आपको खुद ध्यान में रखते हुए ड्रॉ करेंगे तो आपका जो वेक्टर आर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का बनेगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने पूरी शेडो बना ली थी। अब उसके बाद मैंने करा क्या कि उसकी ओपेसिटी लगभग फोर्टी परसेंट कर दी और उसके बाद यहाँ पर मैंने और थोड़ी बहुत शेडोज़ बनाना स्टार्ट करी। और देखिए जैसे कि नोज़ पे भी शेडो पड़ेगी तो मैंने आपने देखा होगा कि नोज़ का जो शेडो है वो मैंने फेस के लेफ़्ट साइड पर बनाई। तो ये सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। और मान लिया आप जैसे शेडो बना रहे हैं, थोड़ा अगर आपको लाइट लग रहा हो ये, तो आप सीधा पूरी लेयर की ओपेसिटी कम कर दीजिएगा, तो आपका जो ये जो शेडो है ये थोड़ी लाइट हो जाएगी। और बाकी आप या फिर पूरी लेयर के कलर्स को सेलेक्ट करके एक साथ उनकी ओपेसिटी कम कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं। और उसके बाद देखिए मैंने सबसे ज़्यादा जो डार्कर कलर था, पूरी वो रेफरेंस वाली मुझे सबसे ज़्यादा जो डार्केस्ट कलर था उसको ले करके यहाँ पर मैंने नोज़ में हाई मतलब शेडो बनाई है। उसके अलावा मैंने कुछ कुछ छोटे छोटे पार्ट्स ऐसे जहाँ पर कट्स आ रहे होंगे, मतलब बॉडी के कट्स दिख रहे होंगे, वहाँ पर मैंने बनाया हुआ है। आप अगर देख सकते हैं मसल्स के बीच में जो लाइन एक होता है, कट होता है, उसको और ज़्यादा मतलब डेंस दिखाने के लिए और ज़्यादा गहरा दिखाने के लिए मैंने उस पर वो डार्कर एरियाज उन पर कलर किया है। अब देखिए ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर कैसे कलर करना है, ये जो बेस कलर है इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और इससे थोड़ा मतलब नहीं, इसका थोड़ा ज़्यादा समझ लीजिए डार्कर शेड लेना, उसकी ओपेसिटी एकदम आपको कर देनी है फाइव टू सिक्स परसेंट। और उसके बाद यहाँ पर देखिए इस तरीके से शेप्स बनाने। तो इससे होगा ये कि अगर आपको यहाँ पे ऐसा लुक देना है कि जो बीच वाला पार्ट है वो थोड़ा सा ऊपर है और उसके लेफ़्ट राइट वाला जो है वो थोड़ा सा अंदर है, तो आपको बीच वाले पार्ट को छोड़ के उसके अलावा जितना भी लेफ़्ट राइट वाला इसका पार्ट है वहाँ पर आपको उसमें कलरिंग करनी है। वही सेम काम देखिए यहाँ पे आपको रिपीट करना है। आपको अगर ऐसा दिखाना है कि बीच वाला थोड़ा सा उठा हुआ है और लेफ़्ट राइट वाला जो है वो थोड़ा सा अंदर की तरफ है, तो इसके इसलिए आपको जैसे मैं यहाँ पे शेप को ड्रॉ कर रहा हूँ, आप देखें कि लेफ़्ट राइट में सेमी सर्किल एक तरीके से बना रहा हूँ रिवर्स, तो उस तरीके से आपको यहाँ पर बनाना रहेगा। तो इससे आपके जो पूरा आर्ट है उसमें इस टाइप का लुक आ जाएगा। मतलब जो सा पार्ट आपको थोड़ा सा ऊपर दिखाना है कि वो थोड़ा ऊपर है, थ्री डी इफेक्ट देना है, और ये ध्यान रखना है आपको कि कौन सा पार्ट ऊपर आपको दिखाना है, तो उस पार्ट को आपको थोड़ा लाइट रखना होगा और जिसको आपको थोड़ा नीचे मतलब अंदर की तरफ थोड़ा दिखाना रहेगा तो उस पार्ट को आपको थोड़ा सा डार्क रखना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कलर की कितनी कम ओपेसिटी करी है और उसके बाद मैंने यहाँ पर कितनी बार, ये वीडियो की स्पीड तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, लेकिन मैंने यहाँ पे बहुत बार कलर्स को ओवरलैप किया था तब जा कर के ऐसा इफेक्ट बन पाया। इसको जब मैं पूरा, अगर आप मेरी जो पिक है उसको अगर जूम आउट करके देखें, ये देखिए, तो ये काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है, थ्री डी इफेक्ट यहाँ पे लगने लगा है अभी से ही। तो ये सारी ट्रिक होती है एडिटिंग करने की, आपको मुझे उम्मीद है आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अब देखिए यहाँ पर मैंने जो सर्कल लगाया तो उसमें भी मैंने एक फिल कर दिया थोड़ा सा येलो का एक शेड और उसकी ओपेसिटी कर दी कम, जिससे कि जो पीछे का बैकग्राउंड मतलब जो सर्कल के पीछे का लेयर है वो दिखने लग जाए। अब देखिए उसके बाद रोप्स की बारी आती है, तो यहाँ पर भी वही सब चीज़ें करनी कि आपको डार्क जो मतलब लेफ्ट और राइट भी थोड़ा डार्क रखना और थोड़ा सा जो मिडिल वाला पार्ट उसको ब्राइट दिखाना है, तो उसके लिए आपको मिडिल वाला छोड़ के लेफ्ट और राइट में मतलब कलरिंग करनी होगी ओपेसिटी कम करके। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसका डार्कर शेड लिया हुआ है, लेकिन उसकी ओपेसिटी काफ़ी ज़्यादा कम है, टेन परसेंट कह लिया फिफ्टीन परसेंट जितनी भी है। देखिए Affinity Designer में ओपेसिटी अलग होती है और Infinite Design में ओपेसिटी अलग होती है, थोड़ा बहुत फ़र्क है, ये मैंने खुद ही ऑब्जर्व किया दोनों ऐप को यूज़ करने के बाद, इसलिए मैं आपको एग्जैक्ट पर मतलब उसका जो ओपेसिटी का परसेंटेज है वो नहीं बता सकता कि कितनी ओपेसिटी यहाँ पे रखी है, लेकिन फिर भी आप कम, काफ़ी कम रखिएगा, टेन टू फिफ्टीन रखिएगा। अगर आप इन्फिनाइट यूज़ कर रहे हैं Affinity जो भी कर रहे हैं, टेन टू फिफ्टीन रख के देखिएगा कि आपका कैसा लुक आ रहा है, उसके अकॉर्डिंग फिर आप पूरा ड्रॉ करिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने आपको बता दिया।
कि यहाँ पे फेस कैसे मैंने मतलब जो बॉडी है वो कैसे ड्रॉ करी, उसके अलावा जो samurai का नीचे वाला थोड़ा पार्ट था वो कैसे ड्रॉ करा। अब बाकी चीज़ें मैं दिखा नहीं पाई क्योंकि वीडियो की लेंथ लंबी हो जाती है और मैं क्योंकि ये बहुत जल्दी में बना रहा था इस वजह से इसकी रिकॉर्डिंग कर भी नहीं पाया। तो उम्मीद करता हूँ आपको मैंने समझा दिया हो कैसे मैंने इसको बनाया। तो आज के लिए बस इतना ही, thanks for watching.